हाँ तो नमस्कार प्यारे साथियों, DJ sir classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है, अभिनंदन है प्यारे साथियों। हम बात कर रहे थे राजस्थान के इतिहास की। राजस्थान के इतिहास के अंतर्गत काफ़ी कुछ पढ़ चुके थे और उसी कड़ी को आज आगे बढ़ाते हैं। हमने पिछली क्लासों में हमने बात की थी मेवाड़ के इतिहास की और मेवाड़ के इतिहास को प्रारंभ से लेकर अंत तक पहुंचाया था और उसके बाद आज हम नया इतिहास लेकर आते हैं आपके सामने। कौन सा बात करते हैं प्यारे दोस्तों, हम जो बात करने जा रहे हैं आज यहाँ पर देखिएगा, किसकी बात करने जा रहे हैं भाई, देखिएगा amer riyasat की बात करने जाते हैं। amer riyasat, amer riyasat की बात करने जा रहे हैं। amer riyasat किस तरीके से अस्तित्व में आती है, किस प्रकार से यहाँ का राजवंश अस्तित्व में आता है, ये सारी चीजें एक एक करके आपको देखना होगा प्रकार से, ठीक है, चलेगा। अब बात करने हैं कि amer riyasat, चलिए सबसे पहले हम बात करने जा रहे हैं प्यारे दोस्तों, वैसे जब रियासतें हुआ करती थी अपना राजस्थान अस्तित्व में नहीं था, फिर भी बात करते हैं कि हम राजस्थान की बात करें तो राजस्थान एक तरीके से आपका ये राजस्थान, ठीक है, इस राजस्थान की बात करें तो इस राजस्थान में आपको देखने को मिलेगा प्यारे दोस्तों, तो ये वाला जो पार्ट देख रहे हैं आप, ये वाला पूरा का पूरा जो पार्ट है ये amer riyasat के अंतर्गत आया करता था। किसके अंतर्गत आया करता था भाई? amer riyasat के अंतर्गत आया करता था। अर्थात यहाँ पर प्रथम जो क्षेत्र देखने को मिलता है, कौन सा क्षेत्र देखने को मिलता है प्यारे दोस्तों, ये ध्यान रखना है आपको। कौन सा क्षेत्र की बात करने जा रहे हैं हम, सबसे पहले यहाँ पर बात कर रहे हैं। यहाँ पर एक स्थान हुआ करता था जिसे हम क्या कहते हैं, दौसा। तो हटा देते हैं, ये ध्यान रखना है आपको। यहाँ पर, यहाँ पर जो स्थान देख रहे हैं हम, यहाँ पर एक स्थान देखने को मिलता है और यहाँ पर जो स्थान था प्यारे दोस्तों, उसी का किसके नाम से जानते थे हम, दौसा के नाम से। किसके नाम से? दौसा। इस दौसा नामक स्थान पर प्यारे दोस्तों क्या होता है कि इधर कहां पर एमपी में नरवर, कौन सा स्थान पड़ता है? नरवर। और नरवर कहां पर पड़ता है? एमपी में। कहां पर पड़ता है भाई? नरवर एमपी में पड़ता है। और एमपी से यहां से चलकर एक व्यक्ति आता है, उसका नाम था भाई क्या नाम, ये नरवर। और नरवर से एक व्यक्ति चलकर आता है जिसको हम तेजकरण, किसके नाम से? तेज करण के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं भाई? तेजकरण के नाम से जानते हैं। और इसी को क्या, दूल्हे राय, क्या कहते हैं? दूल्हे राय। क्या कहते हैं भाई? दूल्हे राय। ठीक है, तेजकरण या दूल्हे राय, इसी का वास्तविक नाम मिलता है प्यारे दोस्तों। कहा जाता है इसका वास्तविक नाम क्या था? तेजकरण। और ये दूल्हे राय चलकर कहां पर आता है? लगभग ग्यारह सौ सैंतीस ईस्वी में। कब प्यारे दोस्तों?
यहां से चलकर ये कहाँ जाता है? अपने राजस्थान में आता है। और ये यहाँ से चलकर कहाँ आता है? राजस्थान में आता है। और कब प्यारे दोस्तों? ये ग्यारह सौ सैंतीस, कब प्यारे दोस्तों? ग्यारह सौ सैंतीस में, ग्यारह सौ सैंतीस में आता है। यहाँ पर क्या करता है ये आकर, कहा जाता है कि यहाँ की एक जाति हुआ करती थी बड़ गुजर, बड़ गुजरों को पराजित कर देता है। और इसी समय ये बड़ गुजरों से इसका आक्रमण होता है। इसी समय ये कहाँ से, यहाँ से वापस लौट कर जा रहा था या यहाँ से निकल कर जा रहा था, तो दौसा के बीच से होकर निकलता है। कहाँ से निकलता है ये? दौसा से बीच से होकर निकलता है। और जब इसके प्रभाव को देखकर कहा जाता है कि यहाँ के लोगों ने, यहाँ के लोगों ने क्या किया, इससे कुछ अनु इससे अनुनय विनय किया। और अनुनय विनय करने के पश्चात क्या, क्योंकि यहाँ के लोगों के ऊपर बड़ गुजर और मीणा जाति के लोग बहुत परेशान किया करते थे। और कहा जाता है कि यहाँ के लोगों के अनुनय विनय पर ये यहाँ रुक जाता है। रुकने के पश्चात प्यारे दोस्तों क्या कंडीशन है कि यहाँ के बड़गुजरों को पराजित करता है और पराजित कर कर दौसा पर अधिकार कर लेता है। क्या कर लेता है इस पर? दौसा पर क्या कर लेता है भाई? अधिकार कर लेता है। क्या कर लेता है? दौसा पर अधिकार कर लेता है। अधिकार क्या करता है? सबसे पहले तो अधिकार वैसे तो नहीं करा, लेकिन आधा क्षेत्र कहा जाता है कि ये दौसा का, ये मान लीजिए ये पूरा दौसा है, क्या है ये पूरा दौसा है, आधा क्षेत्र, आधा क्षेत्र तो कहा जाता है एक शासक के पास है, और ये बाकी के क्षेत्र पर किसका अधिकार है? मीणाओं का। किसका? मीणाओं का। किसका अधिकार है भाई? मीणाओं का अधिकार है। और ये ये बाकी का क्षेत्र तो इसने किससे जीता? बड़गुजरों से। किससे जीता? बड़गुजरों से छीन लिया। किससे छीन लिया भाई? बड़गुर्जरों से। बड़ गुर्जरों से छीना और बड़ गुर्जरों से छीनने के पश्चात प्यारे दोस्तों इस पर अधिकार कर लिया। अधिकार किसका कर लिया प्यारे दोस्तों? यहाँ पर एक शासक हुआ था, शासक हुआ करता है। अब इसके द्वारा, यहाँ के शासक के द्वारा इसका, इसको प्रभावशाली समझकर इसकी पुत्री का विवाह कर दिया जाता है। किसकी? इसकी पुत्री, यहाँ के शासक की पुत्री का विवाह कर दिया जाता है। किसकी? इसके शासक की पुत्री का विवाह किसके साथ कर दिया जाता है? तेजकरण के साथ। किसके साथ? तेजकरण के साथ कर दिया जाता है। अब तेजकरण के साथ इसका क्या हो जाता है? विवाह हो जाता है। विवाह हो जाने के पश्चात कहा जाता है ये सहसमल, यहाँ पर जो शासक था उसके पुत्री नहीं, पुत्र नहीं था, पुत्र नहीं था तो कहा जाता है कि ये यहाँ से आकर कहाँ बस जाता है? दौसा में बस जाता है। कहाँ बस जाता है प्यारे दोस्तों? दौसा में बस जाता है। और दौसा में कहा जाता है ये बाकी का जो क्षेत्र बचा हुआ था इसको भी क्या करता है? ये मीणाओं से छीन लेता है। क्या कर लेता है? मीणाओं को पराजित करता है और पूरे के पूरे दौसा पर क्या कर लेता है? अधिकार कर लेता है। और इस दौसा को क्या बनाता है? अपनी राजधानी बनाता है। क्या बनाता है भाई? राजधानी बनाता है। और यहीं पर प्यारे दोस्तों यह क्या करता है? ये कछवाहा, किसका? कछवाहा वंश की स्थापना करता है। किसकी? कौन से वंश की स्थापना करता है प्यारे दोस्तों? कछवाहा वंश की। अब बात करें कछवाहों के बारे में, जो जानकारी मिलती है प्यारे दोस्तों, इनके बारे में क्या जानकारी मिलती है? हमें जानकारी मिलती है कि कछुआ जो माने जाते हैं, ये कछुआ माने जाते हैं, ये श्री राम के पुत्र कुश के वंशज माने जाते हैं। किसके? राम भगवान हुए। कौन हुए भाई? राम हुए। कौन हुए? राम। और राम के एक तो राम। कौन हुए भाई? राम। और राम के एक तो पुत्र था लव, कौन था? लव। और दूसरा था कौन सा? कुश। कौन था भाई? कुश। और ये कुश की संतान माने जाते हैं या कुश के वंशज माने जाते हैं। क्या माने जाते हैं? कुश के वंशज माने जाते हैं। इस कारण इनको प्रारंभिक समय में क्या कहा जाता था? कुशवाहा कहा जाता था। क्या कहा जाता था भाई? कुशवाहा कहा जाता था। और बाद में कालांतर में ये बिगड़ता गया, बिगड़ता गया और क्या करने कहा जाने लगा? कछवाह। क्या कहा जाने लगा? कछवाहा कहा जाने लगा। क्या कहा जाने लगा भाई? कछवाहा कहा जाने लगा। अर्थात ये आमेर का किस वंश के नाम से जाना जाने लगा? कछवाहा वंश के नाम से जाना जाने लगा। ठीक है, अब कालांतर में बात करते हैं कि ये किसको जीत लेता है? इस दौसा को जीत लेता है और अपनी राजधानी बना लेता है। किसको? दौसा को अपनी राजधानी बना लेता है। और दौसा को राजधानी बनाने के पश्चात प्यारे दोस्तों यहाँ पर इस वंश की स्थापना कब करता है? ये बारहवीं सदी में। कौन कब करता है भाई? ये बारहवीं सदी में। कौन सी सदी में करता है? बारहवीं, बारहवीं सदी में। बारहवीं सदी में कौन सा वंश? कंस, कछवाहा, कछवाहा वंश अस्तित्व में आया। कौन सा वंश अस्तित्व में आया? कछवाहा वंश अस्तित्व में आया। ठीक है, और कछवाहा वंश की जो बात करें तो इसकी कुल देवी, किसकी बात करें? कुल देवी। और कुल देवी कौन है भाई? जमुआई माता। कौन? जमुआई माता। कौन सी माता? जमुआई माता। और जमुआई माता इसकी कुल देवी, इसकी इष्ट देवी कौन भाई? इसकी इष्ट देवी, इष्ट देवी, इस वंश की इष्ट देवी कौन है? इस वंश की इष्ट देवी, और इष्ट देवी की बात करें तो शीला देवी। कौन सी देवी भाई? शीला देवी। कौन सी देवी? शीला देवी। और इनके आराध्य देव कौन भाई? आराध्य देव कौन? आराध्य देव किस वंश के प्यारे दोस्तों? तो ये गोविंद देव जी को मानते हैं। किसको? गोविंद देव जी को। क्या मानते हैं? और ये गोविंद देव जी को क्या मानते हैं? अपने आराध्य देव मानते हैं। और आराध्य देव मानते हैं तो कहा जाता है कि आराध्य देव मानने के पश्चात इनका मंदिर कहाँ है? जयपुर में। कहाँ पर है? जयपुर में। और ये अपने आप को किसका दीवान मानते हैं? अपने आप को गोविंद देव जी का दीवान समझते हैं। क्या मानते हैं भाई? गोविंद देव जी का दीवान समझते हैं। अर्थात हमारे राजा कौन है? हमारे राजा तो कौन है? गोविंद देव जी है। हम उनके क्या है? मंत्री है। क्या हम तो उनके मंत्री है या आराध्य जो गोविंद देव जी है उनको ये अपना उनके खुद को दीवान मानते हैं, अर्थात उनके क्या है? मंत्री मानते हैं। अब बात करें प्यारे दोस्तों, इस तरीके से क्या हो जाते हैं, इनको क्या माना जाता है? कछुआओं को, किनको प्यारे दोस्तों? कछुआओं को चौहानों का सामंत माना जाता है। किसको प्यारे दोस्तों? कछुआओं को, कछुआओं को चौहानों, चौहानों का सामंत माना जाता है, माना जाता है। किसका सामंत माना जाता है भाई? चौहानों का सामंत माना जाता है। और जो इसकी जानकारी हमें मिलती है प्यारे दोस्तों आमेर शिलालेख से। कहां से मिलती है? आमेर शिलालेख जो 1612 ईस्वी का, कब? 1612 ईस्वी का, कब का प्यारे दोस्तों? 1612 ईस्वी का आमेर शिलालेख। किसके बारे में बात करें? आमेर शिलालेख के बारे में बात करें, आमेर शिलालेख। और आमेर शिलालेख से हमें यहां पर इनको क्या कहा गया? आमेर शिलालेख में कछुआओं को रघुकुल तिलक कहा गया। क्या कहा गया भाई? रघुकुल, रघुकुल तिलक कहा गया। क्या कहा गया? तिलक कहा गया। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि श्री राम रघुकुल वंशीय थे, रघुकुल वंशीय थे। राम क्या थे? रघुकुल वंशीय थे। राम को क्या माना जाता है? राम को क्या माना जाता है? रघुकुल वंशीय माना जाता है। और रघुकुल वंशीय, और इसी का पुत्र कौन हुआ था? कुश। क्या हुआ था भाई? कुश। और इसी के वंशज किसको माना जाता है? इसी के वंशज माना जाता है किसको? कछुआओं को। क्या माना जाता है? कछुआओं को इसके वंशज माने जाते हैं। इस कारण इनसे यह पता लगता है भाई कछुआओं को, ठीक है। इससे यह पता चलता है हमें कि ये राम के वंशज रहे हैं। क्या रहे भाई? राम के वंशज रहे हैं। इसकी हमें जानकारी कहाँ से मिलती है? इस शिलालेख से मिलती है, आमेर शिलालेख से इसकी जानकारी देखने को मिलती है। ये विशेष रूप से ध्यान रखना है आपको। चलेगा, नेक्स्ट बात करते हैं। अब बात करें कि और क्या कहते हैं इनको, इनको और क्या मानते हैं भाई? इनको सूर्यवंशी माना गया है। क्या माना गया है? इनको सूर्यवंशी माना गया है। क्या माना गया है भाई? सूर्यवंशी माना गया है। अब आपको पता है कि श्री राम सूर्यवंशी थे, सूर्यवंशी थे और सूर्यवंशी होने के कारण कहा जाता है कि इनको भी सूर्यवंशी माना गया है। इसका पता हमें कहां से लगता है? जो इनका ध्वज था प्यारे दोस्तों, क्या इनका जो ध्वज था, इस ध्वज पर सूर्य का चित्र बना हुआ था। किसका चित्र बना हुआ था? सूर्य का चित्र बना हुआ था। इस ध्वज पर किसका चित्र बना हुआ था भाई? सूर्य का चित्र बना हुआ था। इस तरीके से सूर्य का चित्र बना हुआ था, ठीक है। इनके ध्वज के ऊपर सूर्य का चित्र बना हुआ है। इस कारण क्या कहा जाता है? इन्हें सूर्यवंशी भी माना जाता है। किनको? कछुआ वंशों को। क्या माना जाता है? कछुआ वंश को। या कहा जाता है कि यहाँ पर इनके ध्वज बाद में जो और एक टहनी बनी हुई थी, इस पर क्या बनी हुई थी? एक झाड़ी बनी हुई थी इनके किस पर? ध्वज पर। इनके ध्वज पर क्या बनी हुई थी भाई? इनके ध्वज पर एक टहनी यानी झाड़ी बनी हुई थी। इस तरीके की झाड़ी, ये झाड़ी बनी हुई थी। क्या बनी हुई थी? झाड़ी बनी हुई थी, जो अयोध्या के समान मानी जाते हैं। किसके समान मानी जाती है? ये ये ध्वज किसके समान माना जाता है भाई? अयोध्या के समान माना जाता है। किसके समान? क्योंकि भगवान राम कहाँ पर हुए? अयोध्या में हुए। इस प्रकार की एक झाड़ी बनी हुई थी इनके झंडे पर। किसके झंडे पर? इनका जो राज झंडा था या इनका प्रतीक चिन्ह हुआ करता था, तो इस पे सूर्य का चित्र बना हुआ होता था और सूर्य के चित्र के साथ यहाँ पर एक झाड़ी बनी हुई थी। याद रखिएगा प्यारे दोस्तों। तो ये देखिए।
ये देखिए इस प्रकार का झंडा, ये एक प्रकार से पेड़ की आकृति ये वास्तव में नहीं है, लेकिन कहा जाता है प्यारे दोस्तों ये वास्तव में नहीं है, लेकिन यहाँ पेड़ के स्थान पर ये झाड़ी का चित्र है। यहाँ पर क्या है, झाड़ का चित्र होता है, लेकिन यहाँ पर सूर्य का चित्र और झाड़ का चित्र हुआ करता था, इस कारण भी इन्हें सूर्यवंशी कहा गया। क्या कहा गया है, ये आमेर के ऐसे तो ये तो वास्तव में देखा जाए तो ये तो कहाँ का झंडा माना जाता है, अयोध्या का झंडा माना जाता है, लेकिन ऐसा ही झंडा किसका हुआ करता था भाई, ऐसा ही झंडा, लेकिन इसमें तो रेड कलर दे रखा है, वहां पर क्या था, सफेद कलर। कौन सा कलर था भाई, सफेद कलर। कौन सा कलर हुआ करता था आमेर के झंडे पर, सफेद कलर। कौन सा, सफेद कलर का हुआ करता था। कौन से कलर का, सफेद रंग का हुआ करता था। ठीक है, ये तो अयोध्या का झंडा है, लाल कलर से बना हुआ है, लेकिन कहा जाता है कि अयोध्या का झंडा ही है। और ये इसके बाद बात करें प्यारे दोस्तों, इसके बाद बात करें तो इसका जो झंडा है किसका, आमेर रियासत का जो झंडा है प्यारे दोस्तों, उसको क्या कर दिया था मानसिंह ने। कहा जाता है जब मानसिंह कहां पर काबुल अभियान पर जाता है, मानसिंह काबुल अभियान पर गया था, मानसिंह ने पांच कबीलाई जातियों को पराजित कर दिया था। क्या, पांच कबीलों को पराजित, जातियों के कबीलों को पराजित कर दिया था। तो आमेर के झंडे का रंग बदलकर कितने रंगों में कर दिया था भाई, पांच रंगों में कर दिया था। कितने रंगों में कर दिया था, पांच रंगों में कर दिया था। कितने रंगों में कर दिया था भाई, पांच रंगों में कर दिया था। ये विशेष रूप से ध्यान रखना है। और इनके झंडे के ऊपर, इनके प्रतीक के ऊपर या आमेर रियासत के प्रतीक के ऊपर, किसकी बात कर रहे हैं भाई, आमेर रियासत। किसकी बात कर रहे हैं, आमेर, आमेर रियासत के प्रतीक के ऊपर। इसकी बात करें आमेर रियासत का झंडे के ऊपर, आमेर रियासत, रियासत का जो प्रतीक था, क्या प्यारे दोस्तों, प्रतीक, प्रतीक का मतलब क्या है प्यारे दोस्तों, अर्थात यहाँ पर कुछ वाक्य लिखा होता है, वाक्य लिखा होता है, और वो क्या लिखा हुआ था, यथो धर्मस्तो जय। क्या लिखा हुआ था, यथो धर्मस्तो जय, यथो, यथो धर्मस्तो जय। इस प्रकार से ये प्रतीक वाक्य लिखा हुआ है, यथो धर्मस्तो जय, यथो धर्मस्तो जय किस पे लिखा हुआ था, इसके प्रतीक के रूप में आमेर रियासत के वाक्य, ये प्रतीक वाक्य है। का वाक्य भाई, आमेर रियासत का वाक्य है। और इसका जो झंडा है प्यारे दोस्तों, कालांतर में मान मानसिंह के द्वारा कितने रंगों में बदल दिया गया था, पांच रंगों में। कितने रंगों में बदल दिया था, इसका ध्वज का कलर कितने रंगों में बदल दिया, पहले क्या हुआ करता था, सफेद, लेकिन मानसिंह के द्वारा के द्वारा भाई मानसिंह के द्वारा, मानसिंह के द्वारा झंडे का कलर या ध्वज का कलर ध्वज का रंग पांच रंगों का कर दिया गया। कितने रंगों का? पांच रंगों का कर दिया गया, पांच रंगों का कर दिया गया, कर दिया गया। ठीक है, कितने रंगों का कर दिया गया भाई? पांच रंगों का कर दिया गया। और ये देख रहे हैं आप, इस तरीके से पांच रंग दिखाई दे रहे हैं आपको। ये सबसे पहले ऊपर ही ऊपर कौन सा? लाल कलर, कौन सा? लाल है। उसके बाद पीला दिख रहा है आपको, और ये पांच कलर है। इसी प्रकार से ये लाइन से ही है, यही तरीके हैं। और इस प्रकार से ये क्या है? आमेर का झंडा। किसका? amer riyasat का झंडा, रियासत, amer riyasat का ध्वज, amer riyasat का ध्वज, amer riyasat का ध्वज है। कितने रंग का? पांच रंग का। कितने रंग का? पांच रंग का। कितने रंग का है भाई? पांच रंग का। इस प्रकार से ये मानसिंह जी खड़े हैं और मानसिंह जी के द्वारा इसको बदला गया था पांच रंग में। सबसे पहले लाल, पीला, सफेद, हरा, नीला। इसको एक ट्रिक के माध्यम से आप याद करना चाहो तो कर सकते हैं। कौन सा? ला पीस हनी, ठीक है, ला पीस हनी, ये ट्रिक है। और ट्रिक के माध्यम से आपको ये कलर याद हो जाएंगे। किसके? झंडे के कलर, लापीस लाल, पीला, सफेद, हरा और नीला। ठीक है, इस कलर के इस ट्रिक के माध्यम से आपको पूरे के पूरे इस रियासत के झंडे के पांच रंग याद हो जाएंगे प्यारे दोस्तों। कौन से रियासत के हम बात कर रहे हैं, कौन सी रियासत के झंडे की बात कर रहे हैं भाई, ये याद रखना। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। यहाँ पर हम बात कर रहे थे, किसकी बात कर रहे थे भाई? चलिएगा, तो क्या कर रहे थे भाई, यहाँ पर बात कर रहे थे गोविंद जी। गोविंद जी की बात कर रहे थे, ये गौड़ीय संप्रदाय की प्रधान पीठ मानी जाती है। गौड़ीय, गौड़ीय संप्रदाय से संबंधित माने जाते हैं। किससे? गौड़ीय, गौड़ीय संप्रदाय किसके संबंधित माने जाते हैं? ये गौड़ीय संप्रदाय से संबंधित माने जाते हैं। ये भी ध्यान रखना है आपको। क्या ध्यान रखना है? गौड़ीय संप्रदाय से संबंधित माने जाते हैं। और क्या क्या ध्यान रखना है प्यारे दोस्तों, अब क्या कंडीशन होती है भाई? यहाँ पर कंडीशन ये होती है कि सबसे पहले बात करें तो इस क्षेत्र में, इस क्षेत्र में जो स्थापना करी दी थी, अब किस प्रकार से ये झंडा है, जैसे ये हरा कलर है, वास्तव में दिख नहीं रहा, ये कौन सा कलर है? हरा टाइप का दिखा रखा है, ग्रे है भाई। चलिए नेक्स्ट, ये के बाद बात करें तो हटा ही देते हैं। चलो अब बात करने जा रहे हैं किसकी? दूल्हे राय की, जिसने स्थापना की थी, किस प्रकार से अपने मुख्य मुख्य सारी चीजें देख ली। अब वापस बात कर रहे हैं, किसकी बात करने जा रहे हैं भाई? दूल्हे राय की। चलिएगा।
यहाँ पर बात कर रहे हैं, सबसे पहले बात करें कहाँ से चलकर आया? नरवर से। कहाँ से चलकर आया? नरवर। कहाँ पर पड़ता? एमपी से। एमपी से आकर कौन? तेजकरण। कौन? तेजकरण। तेजकरण या इसी को क्या कहते हैं? दूल्हे राय। अब कंडीशन क्या है प्यारे दोस्तों, सबसे पहले अब क्या क्या जिक्र करते हैं इसके बारे में, यहाँ पर देखिए। सबसे पहले ये किस पर अधिकार करता भाई? दौसा पर। किस पर अधिकार करता? किस पर अधिकार करता? दौसा पर। किस पर अधिकार करता? दौसा पर। यहां से चलकर आता, कहां से? नरवर से आकर किस पर अधिकार कर लेता? दौसा पर। किस पर अधिकार करता भाई? दौसा पर अधिकार कर लेता। दौसा को क्या बना देता? ये राजधानी बना देता। क्या बना देता? राजधानी बना देता। अर्थात आमेर रियासत की जो प्रथम राजधानी मानी जाती है वो किसको माना जाता है भाई? दौसा को माना जाता है। इसके बाद थोड़ा सा ऊपर की ओर बढ़ता और कहा जाता है कि यहाँ पर किसको पराजित करता? सबसे पहले ये बड़गुजरों को। किसको पराजित करेगा यहाँ पर? बड़गुजरों को। किसको पराजित करेगा? ये भी ध्यान रख लेना, बड़ गुर्जरों को पराजित करता। किसको पराजित करके? बड़ गुर्जरों को पराजित करके, बड़ गुर्जरों को पराजित करता, ठीक है, पराजित करके, ठीक है। यहाँ पर किसकी वंश की स्थापना करता है? कछुआ वंश की। कौन से वंश की स्थापना करता है? कछवाह, कछवाह वंश की स्थापना करता है। ये विशेष रूप से ध्यान रखनी है। कब आता है भाई ये? ये आता है आपका ग्यारह सौ सैंतीस में। कब आता है भाई? ग्यारह सौ सैंतीस में आता है। और यहाँ पर बड़गुजरों को पराजित करके किसके अधिकार कर लेता है? यहाँ पर अधिकार कर लेता है। और इसके बाद, इसके बाद ये आगे बढ़ता है। आगे बढ़ने के पश्चात इसी के पास में यहाँ पर माच क्षेत्र, कौन सा क्षेत्र? माच क्षेत्र। कौन सा क्षेत्र था भाई? यहाँ पर इसके पास ही कौन सा वाला क्षेत्र था? माच क्षेत्र। और इस माच क्षेत्र में कौन सा क्षेत्र? माच। कौन सा स्थान है ये? माच। और इस माच पर कहा जाता है कि यहाँ पर आक्रमण करता और आक्रमण करके यहाँ पर किसको? मीणाओं को पराजित करता। किसको पराजित करता भाई? मीणाओं को पराजित करके इस क्षेत्र पर भी अधिकार कर लेता। किसको? मीणाओं को पराजित करके। किसको पराजित करता भाई यहाँ पर? मीणाओं को। किसको? मीणाओं को पराजित करता और मीणाओं को क्या करता? पराजित, पराजित करता और मीणाओं को पराजित करके इसका नाम बदल के, माच क्षेत्र का नाम बदल के क्या कर देता है? ये नाम बदल कर क्या कर देता? इसका जमुआ रामगढ़। कौन सा कर देता भाई? जमुआ, जमुआ रामगढ़। इसका नाम क्या कर देता? रामगढ़, जमुआ रामगढ़, ठीक है। इसका नाम क्या कर देता भाई? जमुआ रामगढ़। और जमुआ रामगढ़ में ही एक मंदिर का निर्माण करवाता है। किसका मंदिर का निर्माण करवाता है? जमुआई माता का। किसका? जमुआई माता का। किसका निर्माण करवाता है? जमुआई माता के मंदिर का निर्माण करवाता है। किसका मंदिर का निर्माण करवाता है? जमुआई माता का निर्माण, मंदिर का निर्माण करवाता है। और इसमें क्या करता है? बाद में जाके कहा जाता है कि मीणाओं को पराजित करता और जमुआई माता के मंदिर का निर्माण करवाता और इसको क्या बना लेता? अपनी राजधानी बना लेता। क्या बना लेता ये? अपनी राजधानी। क्या बना लेता भाई? इसको अपनी राजधानी बना लेता। कौन से क्षेत्र को? माच क्षेत्र को। कहा जाता है जब इसने मीणाओं पर आक्रमण किया, किसने?
मीणाओं पर आक्रमण किया तो मीणाओं को आक्रमण करने के पश्चात प्यारे दोस्तों ये दूल्हे राय भयंकर तरीके से घायल हो गया था, अर्थात पराजय की पराजय की कोर पर पहुंच गया था, अर्थात पराजय पराजित होना ही था, होना ही था क्योंकि, और कहा जाता है उसी रात को जब ये घायल होकर एक साइड में पड़ा हुआ था और इसके सैनिक भी आसपास पड़े हुए थे, मीणाओं से जब युद्ध किया था इसने, और इसके सैनिक भी यहाँ पर पड़े हुए थे, और पड़े हुए सैनिकों के पास जा कहा जाता है कि अचानक से रात के समय, शाम के समय या भोर के समय जब ये घायल अवस्था में थे, उसी समय कहा जाता है एक महिला आती है इनसे, जो कहा जाता है कि बुजुर्ग महिला थी, क्या थी भाई, बुजुर्ग महिला थी, और बुजुर्ग महिला आती है और बुजुर्ग महिला आकर कहा जाता है कि तू उठ खड़ा हो, खड़ा हुआ था तो बुजुर्ग महिला आकर कहती कि भाई खड़ा हो, क्यों कि मेरे से कैसे उठा जाएगा, मेरे हाथ पे टूट रहे घाव आ रहे हैं शरीर के ऊपर, तू खड़ा तो होगी। तो कहा जाता है प्यारे दोस्तों ये उठकर खड़ा हो जाता है। कौन? तेजकरण या दूल्हे। ये तेजकरण या दूल्हे राय खड़ा हो जाता है। खड़ा हो जाने के पश्चात प्यारे दोस्तों क्या कंडीशन होती है, खड़ा होता है तो वो अपने आप को सोचता है कि भाई मेरे तो घाव लगे हुए थे, हाथ पैर टूटे हुए थे, मैं खड़ा कैसे हो गया। इतना सोचता है कि बोलोगे भाई आपको क्या काम है हमसे, काम यह है कि इस युद्ध में तू विजय प्राप्त करना चाहता है कि हाँ प्राप्त करना चाहता हूँ, तो ऐसा करना है तो तेरे को मेरे मंदिर का निर्माण करवाना पड़ेगा। क्या? मेरे मंदिर का निर्माण करवाना पड़ेगा। और कहा जाता है कि यहाँ पर ये कालांतर में उस महिला के कहने पर इस जमुआई माता के मंदिर का निर्माण करवाता है। वो कौन थी आई जो महिला, वो जमुआई माता थी, ठीक है। इससे कहकर जाती है कि मैं त्रेता के युग में बुढ़वाई के नाम से पूजाती थी। किसके नाम से जानी जाती थी? बुढ़वाई के नाम से पूजा जाती थी। और जो अभी कलयुग में जमुआई के नाम से पूजा के नाम से पूजाऊंगी भाई, जमुआई के नाम से पूजाऊंगी। और इस जमुआई माता के नाम पर इसका नाम क्या रखा था? जमुआ रामगढ़ रखा था। रामगढ़ क्यों रखा था? क्योंकि ये किसके वंशज माने जाते हैं? ये राम भगवान के वंशज थे। इस कारण एक तो जमुआ, तो जमुआई माता के नाम से तो जमुआ रखा, और रामगढ़ दोनों को मिला दिया, माता और श्री राम को मिलाकर क्या जमुआ रामगढ़ बनना बन गया, ठीक है। और कालांतर में इसको अपनी राजधानी बना लेता है। कौन बना लेता है भाई? दूल्हे राय। इसके बाद कहा जाता है कि ये किस पर अधिकार करता है, थोड़ी ऊपर जाने के पश्चात यहाँ पर किस पर अधिकार कर लेता है। इसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा ऊपर जाते हैं और यहाँ पर किस पर अधिकार कर लेता है, ये खो नामक स्थान पर। किस पर? खो पर अधिकार करता है। किस पर अधिकार करता है? खो पर अधिकार करता है। और खो को भी क्या बना देता है? राजधानी बना देता है। क्या बना देता है? अपनी राजधानी बना लेता है। इस खो को भी, खो पर विजय प्राप्त करता है। खो नामक स्थान पर यहाँ भी मीणाओं को पराजित करता है। मीणाओं को पराजित करने के पश्चात क्या होता है प्यारे दोस्तों, इसको भी अपनी राजधानी के रूप में बना लेता है। और बात करें कि यहाँ पर कहा जाता है कि अब कंडीशन क्या होती है प्यारे दोस्तों, यहाँ पर इसी के पास में ऊपर वाली साइड में यहाँ पर क्या पड़ता था, वो कौन सा स्थान पड़ेगा भाई, इसी के पास में यहाँ पर प्यारे दोस्तों यहाँ पर पड़ता था आपका आमेर। कौन सा पड़ता था? यहीं पर इसी के पास में कौन सा पड़ता था? आमेर। क्या पड़ता था? आमेर। आमेर के मीणाओं से लड़ता है। किसके लड़ता है भाई? आमेर के मीणाओं को पराजित करता है। कौन को? मीणाओं को पराजित करता है। क्या करता है? मीणाओं को पराजित करता है, पराजित कर, पराजित कर, ठीक है, मीणाओं को पराजित करता है। और मीणाओं को पराजित करने के पश्चात क्या कंडीशन होती है प्यारे दोस्तों, आमेर पर अधिकार कर लेता है, आमेर पर अधिकार कर लेता है। और कहा जाता है प्यारे दोस्तों जब ये आमेर पर अधिकार कर लेता है, कब कर लेता है, 1150 में आमेर पर अधिकार लगभग 1150 के आसपास कर लेता है, ठीक है। और ये कहा जाता है कि 1170 के आसपास इसकी क्या हो जाती है, हत्या कर दी जाती है। 1170 के आसपास इसकी क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। किसकी मृत्यु हो जाती है, तेजकरण की मृत्यु हो जाती है। और तेजकरण की मृत्यु हो जाने के पास बाद में जब इसका बेटा कोकुल, कोकिल देव आएगा तो इसको आमेर को राजधानी बनाता है। कौन बनाता है, कोकिल देव होता है, और उसके बाद इसको राजधानी बनाता है। इस प्रकार से इसने, किसने, तेजकरण या दूल्हे राय ने क्या किया प्यारे दोस्तों, यहाँ पर क्या किया, इस वंश की स्थापना की। कौन से वंश की, कछवाहा वंश की स्थापना करने का श्रेय किसको जाता है, तो इस तेजकरण या दूल्हे राय को जाता है। किसको जाता है भाई, तेजकरण या दूल्हे राय को जाता है। अब बात करते हैं हम, सबसे पहले तो इसकी बात करें तो किसकी बात कर रहे थे हम, तेजकरण की या दूल्हे राय की बात कर रहे थे प्यारे दोस्तों। तेजकरण, तेजकरण या दूल्हे राय, दूल्हे राय और तेजकरण या दूल्हे राय, ठीक है प्यारे दोस्तों, ग्यारह सौ सैंतीस में यह आता है। इसे क्या क्या आप कहते हैं, कछवाहा वंश, कछवाहा वंश का आदि पुरुष, क्या कहेंगे, आदि पुरुष, क्या कह दें, आदि पुरुष कह दें, या कछवाहा वंश का क्या कह दे भाई, मूल पुरुष कह दें, मूल पुरुष कह दें, क्या कह दे, संस्थापक, क्या कह दे, संस्थापक, किसका, कछवाहा वंश का आदि पुरुष, मूल पुरुष या संस्थापक किसको कहा जाता है, ये दूल्हे राय को कहा जाता है, कहा जाता है प्यारे दोस्तों, दूल्हे राय को कहा जाता है। अब क्या क्या कंडीशन होती है, क्या क्या घटनाएं घटित होगी, तो ये सारी चीजें आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट, तो ये तो हो जाती है दूल्हे राय के बाद बातें। अब इसके बाद में कौन आता है भाई, इसका बेटा कोकिल देव शासक बनता है। कौन बनता है भाई, कोकिल देव आता है। और कोकिल देव शासक बनता है, कहा जाता है कि ये बारह सौ सात में आमेर को राजधानी बनाता है। इसको बारह सौ सात में आमेर को राजधानी बनाता है। कौन होता है, इसके बाद, इसके बाद बात करें तो कौन आता है भाई, कोकिल देव। कौन आता है भाई, कोकिल देव। कौन आता है, कोकिल देव आता है। और कोकिल देव, कोकिल देव के बारे में कहा जाता है प्यारे दोस्तों, क्या कंडीशन, बारह सौ सात में, कब प्यारे दोस्तों, बारह सौ सात में ये आमेर तो मीणाओं से उसने जीत ही लिया था। बारह सौ सात में आमेर को, आमेर को राजधानी, राजधानी बनाता है। क्या बनाता है भाई, आमेर को राजधानी बनाता है। क्या बनाता है भाई, आमेर को राजधानी बनाता है। और अंबिकेश्वर महादेव मंदिर का निर्माण करवाता है। क्या करवाता है यहाँ पर, अंबिकेश्वर, अंबिकेश्वर महादेव, महादेव के मंदिर का निर्माण करवाता है। का निर्माण करवाता है? अंबिकेश्वर महादेव मंदिर का निर्माण करवाता, का निर्माण करवाता है। अंबिकेश्वर महादेव मंदिर का निर्माण किसके द्वारा? कोकिल देव के द्वारा करवाया जाता है। प्यारे दोस्तों ये विशेष रूप से ध्यान रखना है। अब क्या कंडीशन, इसके बाद, इसके बाद जो शासक बनता है, वैसे तो कहा जाता है कि स्टेप बाय स्टेप बहुत सारे शासक बनते हैं, इसके बाद में बहुत सारे शासक आते हैं, कई सारे शासक आते हैं, लेकिन उनके बारे में कुछ जानकारियां हमें उपलब्ध नहीं होती प्यारे दोस्तों। और राजदेव या रामदेव नेक्स्ट जो इसके बाद शासक बनेगा, किसकी बात करें, काफी टाइम के बाद जो बात करें प्यारे दोस्तों, राजदेव, राजदेव या रामदेव, राजदेव या रामदेव के बारे में एक दो बातें इसके रूप बारे में ध्यान रख लें। राजदेव या रामदेव, राजदेव या रामदेव के बारे में कहा जाता है कि बारह सौ सैंतीस में क्या करता है, आमेर के कब्जी कदमी महल बनवाता है। ये क्या आमेर में, कब की बात कर रहे हैं प्यारे दोस्तों, बारह सौ, बारह सौ सैंतीस में, बारह सौ सैंतीस में आमेर में कदमी महल का निर्माण करवाता है, करवाता है। आमेर के कदमी महलों का निर्माण करवाता है। कौन करवाता है? राजदेव या रामदेव के द्वारा। जहां पर कहा जाता है कि ये सबसे प्राचीन महल माने जाते हैं। ये आमेर के, यह आमेर के, आमेर के सबसे प्राचीन महल हैं। क्या है ये? आमेर के सबसे प्राचीन महल है। कौन से भाई? कदमी महल। जहां पर, यहाँ पर क्या किया जाता था भाई, आमेर के शासकों का राज्याभिषेक इन कदमी महलों में हुआ करता था। और राज्याभिषेक कौन करता था भाई? मीणाओं के द्वारा किया जाता था। आमेर के जो शासक थे, आमेर के शासकों का राज्याभिषेक, आमेर के शासकों का राज्याभिषेक इन महलों में, इन महलों में ही होता था, होता, ठीक है। आमेर के जितने भी शासक बने थे उनका राज्याभिषेक कौन से महलों में होता? इन कदमी महलों में। और इनका राज्याभिषेक किसके द्वारा किया जाता? राज्याभिषेक, राज्याभिषेक मीणाओं द्वारा किया जाता। इसके द्वारा? मीणाओं द्वारा किया जाता। किसके द्वारा? मीणाओं द्वारा किया जाता था प्यारे दोस्तों। तो अर्थात यहाँ पर क्या क्या चीजें ध्यान रखनी है, सबसे पहले राजदेव के बारे में, राजदेव के बारे में सबसे पहले तो ये लगभग बारह सौ सैंतीस के आसपास किसका निर्माण करवाता, कदमी महलों का निर्माण करवाता। ये राजस्थान इनके सबसे प्राचीन महल या आमेर रियासत के सबसे प्राचीन महल माने जाते हैं। और प्राचीन महल होने के साथ साथ जो आमेर के शासक बनते थे उनका राज्याभिषेक इन्हीं महलों में किया जाता था। और आपको पता है कि क्योंकि ये आमेर रियासत मीणों के, मीणाओं के अधीन हुआ करते थे, इस कारण यहाँ के शासकों का राज्याभिषेक मीणाओं के द्वारा किया जाता या मीणा सरदारों के द्वारा किया जाता था। किसके द्वारा किया जाता था भाई? मीणाओं द्वारा किया जाता था। ये विशेष रूप से ध्यान रखना है आपको। चलिएगा नेक्स्ट बात करते हैं। चलिए अब बात करते हैं आपका पृथ्वीराज कछवाहा। काफी टाइम बाद ये आता है भाई, कौन? पृथ्वीराज, पृथ्वीराज कछवाहा, वाह, पृथ्वीराज कछवाहा, ठीक है। और पृथ्वीराज कछवाहा आपको पता है प्यारे दोस्तों, ये राणा सांगा का जो खानवा का युद्ध हुआ था, राणा सांगा के खानवा के युद्ध में जो सत्रह मार्च पंद्रह सौ सत्ताईस को खानवा का युद्ध हुआ था, उसमें भाग लिया था इसने। सत्रह मार्च पंद्रह सौ सत्ताईस का खानवा का युद्ध हुआ था, उसने पाती परवन की नीति भेजी थी और पाती परवन की नीति के तहत भाग लेने के लिए खानवा के युद्ध में कौन गया था? ये पृथ्वीराज कछवाहा ही गया था। ये सांगा से इतना प्रभावित था, इतना प्रभावित था प्यारे दोस्तों कि इसने अपने पुत्र का नाम सांगा ही रखा था। इसने क्या रखा था? अपने पुत्र का नाम सांगा ही रख दिया था, जिसने आगे चलकर सांगानेर नगर बसाया था। क्या बसाया था भाई? सांगानेर नगर बसाया था। इसके पुत्र सांगा, इसने अपने पुत्र का नाम सांगा के नाम पर क्या रखा था? सांगा रख दिया था। आगे चलकर किसका निर्माण किया था? सांगानेर नगर बसाया था। तो ये ध्यान रखिएगा। सबसे पहले बात करें, चलिएगा नेक्स्ट, यहां पर ध्यान दीजिए, इसने, इसने पृथ्वीराज ने, है ना, पृथ्वीराज ने राणा सांगा की ओर से मेवाड़ के, कहाँ के, मेवाड़ के राणा सांगा की ओर से और से खानवा के युद्ध में, खानवा के युद्ध में भाग लिया था, में भाग लिया था और वीर गति को प्राप्त हुआ था, और वीर गति को प्राप्त हुआ था। कहां पर वीर गति को प्राप्त हुआ था भाई? ये खानवा के युद्ध में वीर गति को प्राप्त हुआ था। ये विशेष रूप से ध्यान रखना। इसका पुत्र था, इसका पुत्र, इसका पुत्र और इसका पुत्र था सांगा। कौन था भाई? इसका पुत्र सांगा हुआ था। क्या नाम था इसका पुत्र का? नाम भी सांगा ही था। ये सांगा से इतना प्रभावित था भाई, इसके पुत्र का नाम क्या रखा था इसने? सांगा ही रखा था, जिसने आगे चलकर किसका? सांगानेर, किसकी स्थापना की? सांगानेर नगर बसाया या सांगानेर कस्बा बसाया। किसने बसाया? सांगानेर कस्बा बसाया। ठीक है, किसने बसाया? इस सांगा ने। इस सांगा ने क्या बसाया था? सांगानेर कस्बा बसाया। और कहां पर भाई? जयपुर में। कहां पर? ये जयपुर में। कहां पर बसाया था सांगानेर? जयपुर वाला सांगानेर की बात कर रहे हैं। ये कहां पर बसाया था सांगानेर कस्बा? ये जयपुर में बसाया। याद रखिएगा प्यारे दोस्तों, सांगानेर कस्बा जयपुर में बसाया। और कहा जाता है कि इसी के टाइम पर, इसी के टाइम पर किसके? पृथ्वीराज के टाइम पर ही। आपको पता है प्यारे दोस्तों, कृष्णदास पयहारी, कृष्णदास परिहारी जो कहा जाता है गौड़ीय संप्रदाय के हुआ करते थे प्यारे दोस्तों। और इन्हीं के द्वारा क्या शास्त्रार्थ में, किसमें? शास्त्रार्थ में कृष्ण उसको चतुरानाथ को, जो कौन से कौन से संप्रदाय के हुआ करते थे? नाथ संप्रदाय के चतुरानाथ को पराजित कर दिया था। तो चतुरानाथ को पराजित किया था शास्त्रार्थ में। और शास्त्रार्थ में पराजित करने के पश्चात कृष्णदास परिहारी ने यहाँ पर कहाँ पर? गलताजी जयपुर में गौड़ीय संप्रदाय की पीठ की स्थापना की थी। कौन से संप्रदाय की स्थापना की थी भाई? गौड़ीयनाथ, गौड़ीय संप्रदाय की, गौड़ीय रामानंदी संप्रदाय, सॉरी भाई, गौड़ीय संप्रदाय की तो गोविंद देव जी की, रामानंदी संप्रदाय की स्थापना की थी। कौन सी संप्रदाय की प्रधान पीठ की स्थापना की थी? रामानंदी संप्रदाय की स्थापना की थी। किसके द्वारा? देखिए कृष्णदास परिहारी, अर्थात ये कृष्णदास परिहारी क्यों कहा जाता था इनको? इनको कृष्णदास परिहारी इसलिए कहा जाता था, ये केवल कहा जाता है कि दुग्ध पदार्थ को पीने का प्रयोग करते थे, यानी कि ये भोजन नहीं किया करते थे। इस कारण कहा जाता है कि ये दूध ही पीकर अपनी जीवन जीते थे और दूध पीकर जी, जीवन जीने के कारण इसको क्या कहा गया? कृष्णदास पयहारी, अर्थात पीने वाले। क्या कहा गया? पीने वाले कहा गया। और इनके द्वारा चतुरानाथ, जो कौन से कापालिक संप्रदाय के थे, कौन से संप्रदाय के थे? चतुरानाथ कापालिक संप्रदाय के थे, उनको क्या कर दिया? शास्त्रार्थ में, यानी कि धर्म, यानी कि ज्ञान में इनके बीच वाद विवाद हुआ और ज्ञान में कहा जाता है कि इन्होंने उनको पराजित कर दिया था। और पराजित कर देने के पश्चात ये यहाँ पर रामानंदी संप्रदाय की पीठ की स्थापना करते हैं। कौन करते हैं? कृष्णदास पैहारी। तो ध्यान रखिएगा प्यारे दोस्तों।
कृष्णदास पयहारी के द्वारा, कृष्णदास पयहारी द्वारा, कृष्णदास पयहारी द्वारा चतुरानाथ को, चतुरानाथ, चतुरानाथ कौन से संप्रदाय के थे? कापालिक संप्रदाय, कापालिक संप्रदाय। कौन से संप्रदाय के? कापालिक संप्रदाय के। चतुरानाथ संप्रदाय के चतुरानाथ को शास्त्रार्थ में, शास्त्रार्थ में पराजित कर, पराजित कर गलताजी जयपुर में, कहाँ पर प्यारे दोस्तों? गलताजी जयपुर में, गलताजी जयपुर में, कहाँ पर है? जयपुर में रामानंदी संप्रदाय की पीठ की स्थापना की। रामानंदी, रामानंदी संप्रदाय की पीठ की स्थापना की, की स्थापना की। गलताजी जयपुर में कृष्णदास पयहारी के द्वारा कौन से रामानंदी संप्रदाय की स्थापना की गई थी। देखिएगा प्यारे दोस्तों क्या होता है इसके पश्चात इस पृथ्वीराज के बारह पुत्र हुआ करते थे। कितने पुत्र हुआ करते थे? इस पृथ्वीराज के बारह पुत्र थे और बारह पुत्रों में साम्राज्य को लेकर विवाद ना हो, संघर्ष ना हो, इस कारण ये बारह कोटड़ी व्यवस्था लागू करता है। बारह कोटड़ी व्यवस्था का मतलब क्या है? बारह कोटड़ी व्यवस्था का मतलब यह है प्यारे दोस्तों, अपने साम्राज्य को बारह भागों में बांट देना। कितने भागों में? बारह कोटड़ी व्यवस्था समझ में आता है आपको? बारह कोटड़ी व्यवस्था का संबंध पूछा जाए तो पृथ्वीराज से। किससे? इसके बारह पुत्र थे, बारह पुत्रों को अपने साम्राज्य का डिवाइडेशन कर देता है, अर्थात बारह भागों में बांट देता है, जिसे क्या कहा जाता है? बारह कोटड़ी व्यवस्था कहा जाता है। ठीक है, तो ध्यान रखना, पृथ्वीराज, पृथ्वीराज अपने, अपने बारह पुत्रों को, बारह पुत्रों को बारह भागों में, बारह भागों में साम्राज्य को बांट देता है, साम्राज्य को बांटता है, जिसे जिसे बारह कोटड़ी व्यवस्था कहते हैं, जिसे बारह कोटड़ी व्यवस्था कहते हैं, बारह कोटड़ी व्यवस्था कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? बारह कोटड़ी व्यवस्था कहते हैं। बारह कोटड़ी व्यवस्था का मतलब क्या है प्यारे दोस्तों? अर्थात इनको क्या बना देता है? सामंत बना देता है। इसको क्या कहेंगे? सामंती व्यवस्था भी कह सकते हैं आप। क्या कहेंगे? सामंती व्यवस्था। क्या कह सकते हैं आप? सामंती व्यवस्था। ठीक है, सामंत बना देता है, अलग अलग क्षेत्रों के सामंत बनाकर इनको नियुक्तियां कर देता है अलग अलग स्थानों पर। बारह राज्यों में यानी कि बारह भागों में अपने राज्य को बांट देता है और बारह भागों में बांट देने के पश्चात प्यारे दोस्तों इनको क्या करता है? अलग अलग क्षेत्र दे देता है। इनको इनको अलग अलग क्षेत्र देने का कार्य कौन करता है भाई? अपना ये पृथ्वीराज करता है। ठीक है, याद रह जाएगा। नेक्स्ट जो बातें कर रहे हैं प्यारे दोस्तों, चलेगा चलेगा नेक्स्ट। ये पृथ्वीराज, अब पृथ्वीराज के बाद कभी सारे शासक बनते हैं जो कहा जाता है जिनका उल्लेख नहीं मिलता, अयोग्य अधिकारी रहे, किसी का उल्लेख ज्यादातर जानकारी हमें नहीं मिलती। सबसे पहले किस किस की बातें करते हैं हम? पृथ्वीराज। कौन बनेगा भाई? ये पृथ्वीराज की बात करें, पृथ्वीराज। पृथ्वीराज के बाद जो शासक बनता है, जो अस्तित्व में आता है प्यारे दोस्तों, वो आता है पूर्णमल। कौन आता है? पूर्णमल। कौन आता है? पूर्णमल। ये भाई साहब थे, ये भी एक कहा जाता है कि इसके बारे में कोई जानकारी मिलती नहीं हमें। इन भाई साहब के बारे में क्यों नहीं मिलती? क्योंकि कहा जाता है कि ऐसा कोई इतिहास इनके द्वारा लिखा ही नहीं गया कि इनकी जानकारी मिले। इसके बाद अस्तित्व में आते हैं आपके, इसके बाद में जो अस्तित्व में आते हैं भीम सिंह। कौन आते हैं भाई? भीम सिंह। कौन आते हैं? भीम सिंह। और भीम सिंह के द्वारा भी कोई विशेष काम नहीं किया गया। इसके बाद कौन बन जाते हैं? रतन सिंह। कौन बन जाते हैं? रतन सिंह। कौन बन जाते हैं? रतन सिंह। कौन से सिंह बन जाते हैं? रतन सिंह। रतन सिंह के बाद कौन बन जाते हैं? आस्करण। कौन बन जाते हैं भाई? आस्करण। या आस्करण की कहा जाता है कि आस्करण जो शासक बनते हैं प्यारे दोस्तों, पृथ्वीराज, पृथ्वीराज के बाद कौन बनता है? पूर्णमल। पूर्णमल के बाद भीम सिंह, भीम सिंह के बाद रतन सिंह, रतन सिंह के बाद आस्करण। कौन बनता है? आस्करण। कौन बन जाता है? आस्करण। और आस्करण किसको मारकर शासक बनता है? अर्थात इसके पिता को मारकर इसकी हत्या करता है। इसकी हत्या करता है भी ये आस्करण, इसकी हत्या करके, रतन सिंह की हत्या करके शासक बनता है। क्या करता है ये? इसकी हत्या करके, अपने पिता की हत्या करके शासक बनता है। और इस रतन सिंह के बारे में कहा जाता है कि शेरशाह सूरी की अधीनता स्वीकार की थी। इस रतन सिंह ने क्या कर ली थी? इस रतन सिंह ने, किसने प्यारे दोस्तों? इस रतन सिंह के बारे में एक चीज ध्यान रख लेना, इसने किसकी? शेरशाह सूरी, शेरशाह सूरी की अधीनता की अधीनता स्वीकार कर ली थी, स्वीकार की थी। शेरशाह सूरी की अधीनता स्वीकार करने वाला जो शासक माना जाता है आपका कौन माना जाता है भाई? रतन सिंह माना जाता है। शेरशाह सूरी की अधीनता स्वीकार कर ली के द्वारा, किसके द्वारा? रतन सिंह के द्वारा। इसके बाद जो शासक बनता है आस्करण के बाद कौन बनता है? भारमल शासक बनता है। कौन बनता है भाई? इसके बाद जो शासक बनता है प्यारे दोस्तों, इसके बाद जो शासक बनता है आपका भारमल। कौन? भारमल शासक बनता है। ये विशेष रूप से ध्यान रखना है। अब भारमल के बारे में हम चर्चाएं करेंगे। भारमल शासक बनता है किसके बाद में? इन सारे के बाद में कौन शासक बन जाता है भाई? भारमल। और भारमल का जो शासनकाल माना जाता है, यहाँ से शासनकाल भी देखने को मिलने लग जाते हैं हमें। सैतालीस से लगाकर कहा जाता है पंद्रह सौ तिहत्तर तक ये शासन रहता है। कौन शासक बन जाता है? शेरशाह सूरी की अधीनता स्वीकार करने वाला कौन शासक माना जाता है यहाँ पर? कौन है? रतन सिंह। और मेवाड़ में शेरशाह सूरी की अधीनता स्वीकार करने वाला उदय सिंह। मेवाड़ में जो शेरशाह सूरी की अधीनता स्वीकार करने वाला कौन भाई? रतन सिंह। ठीक है, यहाँ तो मेवाड़ में तो उदय सिंह, यहाँ पर रतन सिंह। और मारवाड़ में शेरशाह सूरी से युद्ध करने वाला कौन था? मालदेव। कौन था मारवाड़ में शेरशाह सूरी से युद्ध करने वाला? मालदेव। बीकानेर में, बीकानेर की बात करें, शेरशाह सूरी की अधीनता स्वीकार करने वाला कल्याणमल। मेड़ता का, मेड़ता का शेरशाह सूरी की अधीनता स्वीकार करने वाला कौन था भाई? रतन सिंह, वीरमदेव, सॉरी वीरमदेव। तो इनके द्वारा शेरशाह सूरी की अधीनता स्वीकार कर ली थी। तो मेड़ता में वीरमदेव, बीकानेर का कल्याणमल जो शेरशाह सूरी की अधीनता स्वीकार करता है। इधर आमेर का रतन सिंह, आमेर का रतन सिंह, मेवाड़ का, मेवाड़ का कौन था? उदय सिंह। ने शेरशाह सूरी के पास दुर्ग की चाबियां भिजवा दी थी और कहा था कि ये दुर्ग आपके हाथ में, ठीक है, मेवाड़ का उदय सिंह। और उसके बाद बात करें तो यहाँ तो कहा जाता है मारवाड़, मारवाड़ के इसने मालदेव ने अधीनता स्वीकार नहीं की। अधीनता स्वीकार नहीं करने के बाद गिरी शामिल का युद्ध पंद्रह सौ चौवालीस में होता है। पांच जनवरी पंद्रह सौ चौवालीस को कौन सा युद्ध होता है? गिरी शामिल का युद्ध। और शेरशाह सूरी इसमें विजय होता है और मालदेव यानी कि मारवाड़ पर अधिकार कर लेता है, जोधपुर पर अधिकार कर लेता है। जोधपुर पर अधिकार करने के बाद वहां पर ईसा खां और इसको ख्वास खां को नियुक्त कर देता है। ठीक है प्यारे दोस्तों, ये इसके बाद अब शासक कौन बनेगा? भारमल शासक बनता है। तो भारमल की चर्चाएं करते हैं थोड़ी सी। चलिए नेक्स्ट, इसकी बात कर रहे हैं हम भारमल की। भारमल का जो शासनकाल माना जाता है पंद्रह सौ सैतालीस से लगाकर पंद्रह सौ तिहत्तर तक माना जाता है। कहाँ तक माना जाता है? पंद्रह सौ सैतालीस से लगाकर पंद्रह सौ तिहत्तर तक शासनकाल माना जाता है। किसका? भारमल का। ये राजा बनता है भाई साहब, किसका? आमेर का ये शासक बनता है। अब भारमल और यही से इसका टाइम पीरियड वगैरह सब की जानकारी मिलती है। भारमल की बात करें, इसका उपनाम सबसे पहले इसका उपनाम की जिक्र करें, जिक्र करें भाई उपनाम, उपनाम क्या क्या देखने को मिलते हैं इसके, के उपनाम, उपनाम, और इसका उपनाम मिलता है बिहारी मल। क्या? बिहारी मल। कौन सा मल? बिहारी मल का उपनाम देखने को मिलता है। और ये जो नाम दिया जाता है प्यारे दोस्तों, कहा जाता है कि कर्नल जेम्स टोड के द्वारा। किसके द्वारा दिया गया? कर्नल, कर्नल जेम्स टोड के द्वारा। किसके द्वारा दिया गया? कर्नल जेम्स टोड के द्वारा ये नाम दिया जाता है। बिहारी मल, भारमल को क्या कहते हैं? बिहारी मल नाम से भी जाना जाता है। और कहा जाता है कि इसकी उपाधि की बात करें, इसकी उपाधि, इसकी बात करें उपाधि, और इसकी जो उपाधि थी प्यारे दोस्तों वो क्या थी? एक तो राजा की, किसकी? राजा की उपाधि किसके द्वारा? अकबर के द्वारा। कि राजा की उपाधि अमीर उल उमरा, एक क्या दिया गया था। दूसरी की बात करें अमीर, अमीर उल उमरा, और ये लेब असिस्टेंट के पेपर में पूछा गया था प्यारे दोस्तों। किसमें पूछा गया था ये? लेब असिस्टेंट के पेपर में पूछा गया था, ये लेब असिस्टेंट के पेपर में पूछा गया था। और इसे कितना? पांच हजार का, कितने हजार का? पांच हजार का मनसब दिया, मनसब दिया। क्या दिया भाई? मनसब दिया। किसके द्वारा दिया गया भाई? ये सारी चीजें किसके द्वारा? अकबर के द्वारा। किसके द्वारा? ये सारी चीजें किसके द्वारा? अकबर के द्वारा। किसके द्वारा दी गई? अकबर, ठीक है, अकबर के द्वारा दी जाती है। यानी कि मुगल जो दरबार है इस समय कौन शासक होता है भाई? अकबर के द्वारा दिए जाते हैं। तो मनसब था पांच हजार का मनसब दिया गया, अमीर उल उमरा की उपाधि दी गई, राजा की उपाधि दी थी तो भारमल, ठीक है। इसको बिहारी मल ने कहा, कर्नल जेम्स टोड ने कहा। क्या कहा भाई? बिहारी मल कर्नल जेम्स टोड के द्वारा कहा गया। ये तीनों चीजें ध्यान रखनी है। और ये जो है इसकी उपाधि, ये लेब असिस्टेंट में पूछी गई है। किसमें? लेब असिस्टेंट में पूछी जा चुकी है। कौन से में? लेब असिस्टेंट के पेपर में पूछी जा सकती है, लेब असिस्टेंट, ठीक है, लेब असिस्टेंट में पूछी जाती है। इस कारण इंपॉर्टेंट भी लगा लेना है आप, ये अभी हाल में पूछी गई है, ठीक है। अब बातें करते हैं किसकी भाई, इसी की बात कर रहे हैं। यही भारमल था जो प्रथम शासक माना जाता है, जिसने कहा जाता है कि पंद्रह सौ बासठ में अकबर की अधीनता स्वीकार कर ली, अधीनता स्वीकार कर ली थी। ये पहला राजस्थान का, पूरे राम, पूरे राजस्थान का या पूरे स्टेट का पहला राजा माना जाता है जिसने मुगलों की अधीनता स्वीकार की थी। किसने? भारमल ने। और कहा जाता है कि ये पहले, सबसे पहले मल्लू खां के सहयोग से ये कहाँ पर मिला था भाई? ये एक मल्लू खां था सेनापति, और मल्लू खां किससे कहकर भिजवाता है कि भारमल आपसे मिलना चाहता है, दिल्ली में सूचना मिलती है। किसकी सूचना मिलती है? मल्लू खां के सहयोग से। उसके बाद ये जो मिलता है पंद्रह सौ छप्पन में प्यारे दोस्तों, किसके सब पंद्रह सौ छप्पन में किससे मिलता है? मल्लू खां के सहयोग से ये अकबर से मिलता है, अकबर से मिलता है आगरा में जाकर, ठीक है।
आगरा में जाकर ये अकबर से मिलकर आ जाता है। लेकिन पंद्रह सौ बासठ में अकबर जब कहाँ पर जियारत करने, कहाँ पर आया था, अजमेर जियारत करने के लिए आया था, उसी दौरान कहा जाता है कि ये इसकी अधीनता स्वीकार कर लेता है, कि इसकी अधीनता स्वीकार कर लेता है। और कहा जाता है अधीनता स्वीकार करने के पश्चात क्या कर देता है, अपनी पुत्री, अपनी पुत्री हरकाबाई का विवाह इसके साथ कर देता है। किसके साथ कर देता है? हरकाबाई का विवाह अकबर के साथ कर देता है। कब कर देता है प्यारे दोस्तों? 20 जनवरी पंद्रह सौ बासठ को तो ये अकबर की अधीनता स्वीकार करता है और 6 फरवरी पंद्रह सौ बासठ को अकबर के साथ अपनी पुत्री का विवाह कर देता है। कहाँ पर करता है? आमेर में करता है। आमेर में कहाँ करता है प्यारे दोस्तों? कौन सी झील के किनारे? सांबर में करता है। कौन से स्थान पर करता है? सांबर में करता है। सांबर झील के तट पर करता है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिएगा तो इन चीजों को सबसे पहले लिखते हैं। ये सबसे पहले मुलाकात कहाँ करता है भाई? पंद्रह सौ छप्पन में अकबर से प्रथम मुलाकात भारमल, भारमल अकबर, अकबर से प्रथम मुलाकात, प्रथम मुलाकात दिल्ली में करता है। कब करता है, कहाँ करता है भाई? दिल्ली में। कहाँ करता है? दिल्ली में। कब करता है? पंद्रह सौ छप्पन में। कब करता है भाई? दिल्ली में पंद्रह सौ छप्पन में अकबर से प्रथम मुलाकात करता है। इसके बाद किसके सहयोग से करता है ये? मजनू खां के सहयोग से। किसके सहयोग से? नारनौल का एक कहा जाता है, नारनौल का किसके सहयोग से? किसके सहयोग से? मजनू खां के सहयोग से। किसके सहयोग से? नारनौल के, नारनौल, नारनौल के मजनू खां के सहयोग से, सहयोग से क्या करता है ये? मुलाकात करता है। क्या करता है? मुलाकात करता है। किससे करता है भाई? अकबर से मुलाकात करता है। ये पहली बार प्रथम मुलाकात जो होती है, इसकी प्रथम मुलाकात अकबर से कहाँ होती है? दिल्ली में होती है। किसके कहाँ से? नारनौल के मजनू खां के सहयोग से ये अकबर से मुलाकात कर ले। ठीक है, बाद में बात करते हैं प्यारे दोस्तों पंद्रह सौ बासठ में पुनः मुलाकात। क्या बात करें प्यारे दोस्तों, पंद्रह सौ बासठ में पुनः अकबर से मुलाकात, अकबर, अकबर से मुलाकात, मुलाकात कहाँ करता है भाई? ये सांगानेर में करता है। कहाँ करता है? सांगानेर में करता है। कहाँ पर करता है? पुनः मुलाकात पंद्रह सौ बासठ में अकबर से कहाँ पर करता है? सांगानेर नामक स्थान पर करता है और सांगानेर में करता है। और कहा जाता है ये चंगताई खां की सहायता से। किससे? चार कौन था? कौन था भाई? चंगताई खां, चकताई, चकताई खां, चकताई खां के सहयोग से, चगताई खां के सहयोग से ये अकबर से दूसरी बार मुलाकात करता है। कौन? भारमल। और दूसरी बार मुलाकात करने के पश्चात कहा जाता है कि ये क्या करता है, अधीनता स्वीकार कर लेता है। किसकी? अब क्या करे प्यारे दोस्तों, दूसरी बार मुलाकात की इसने, दूसरी बार कब? दूसरी बार मुलाकात, बार मुलाकात, मुलाकात किसकी? भारमल और अकबर की। किसकी? भारमल और अकबर की। किसकी? अकबर की, ठीक है, अकबर की, ठीक है। अब ये कहा जाता है कि अधीनता, ये अकबर की अधीनता कब स्वीकार करता है? अकबर, अकबर, अकबर की अधीनता, अधीनता, अकबर की जो अधीनता स्वीकार करता है ये 12 जनवरी, कब? सॉरी, 20 जनवरी, कब? 20 जनवरी, 20 जनवरी पंद्रह सौ बासठ को अकबर की अधीनता स्वीकार कब कर लेता है प्यारे दोस्तों? 20 जनवरी पंद्रह सौ बासठ को ये अकबर की अधीनता स्वीकार कर लेता है। और अकबर की अधीनता स्वीकार कर लेने के पश्चात क्या होता है प्यारे दोस्तों, अपने कौन? अपने पुत्र, इसका भारमल, कौन? भारमल पुत्र, भारमल का पुत्र कौन है? भगवंत दास। कौन? भगवंत दास। कौन प्यारे दोस्तों? भगवंत दास। और पौत्र कौन प्यारे दोस्तों? पौत्र, पौत्र कौन? मानसिंह, मान सिंह भगवंत दास का बेटा था। इसका तो पौत्र हो गया, इसका पौत्र, इसका तो क्या हो गया ये पौत्र, और पुत्र किसका हो जाएगा? मानसिंह भगवंत दास का। इन दोनों को अकबर की सेवा में उपस्थित कर देता है। इसमें अकबर की सेवा में, अकबर की सेवा में, सेवा में भेजता है, भेजता है, ठीक है। कौन भेजता है? भारमल। पंद्रह सौ बासठ में अकबर की अधीनता कर लेता है। भगवंत दास और मानसिंह को कहां पर भेज देता है? ये अकबर की सेवा में भेज देता है। कौन भेज देता है? भारमल। और प्यारे दोस्तों क्या कंडीशन होती है यहाँ पर? अकबर की अधीनता स्वीकार कर ही ली। अकबर की अधीनता कब स्वीकार कर लेता है? अकबर की अधीनता स्वीकार कर लेता है, ठीक है। अकबर की अधीनता स्वीकार, ठीक है, स्वीकार कब करता है भाई? अकबर की अधीनता स्वीकार करता है ये 20 जनवरी पंद्रह सौ बासठ को। अब क्या होता होगा क्या, देखिए अकबर की अधीनता स्वीकार हो ही गई और अकबर जी यहाँ पर घूम ही रहे हैं मस्ती से, जियारत करें, इन्होंने ख्वाजा साहब के दर्शन कर ही लिए और दर्शन करने के पश्चात यहाँ पर घूम रहे थे। कहाँ पर, कहाँ पर घूम रहे थे भाई? और मानसिंह और भगवंत दास को कहाँ पर भेज दिया जाता? मानसिंह और भगवंत दास को तो कहाँ भेज दिया जाता भाई? चलिए अकबर की सेवा में भेज दिया जाता। अब क्या बात करें, बात ये है, चलिए।
क्या? अर्थात मुगल और राजपूत के प्रथम संबंध, यानी कि बात करें तो आमेर के कछवाहों के और मुगलों के संबंध के बारे में बात करें तो प्यारे दोस्तों ये ब्याह करता है। क्या करता है? राजपूत मुगल वैवाहिक संबंध, प्रथम प्रथम राजपूत मुगल मुगल वैवाहिक संबंध, ठीक है, प्रथम राजपूत और मुगल के वैवाहिक संबंध। देखिएगा अब क्या देखने को मिलता है प्यारे दोस्तों, ये किस प्रकार से होते हैं अब देखते हैं। यहां पर क्या होता है प्यारे दोस्तों, सबसे पहले कहां पर दिनांक, ये ध्यान रखनी है आपको, डेट कौन सी है, डेट है आपकी 6 फरवरी, कौन सी? 6 फरवरी पंद्रह सौ बासठ, कौन सी? 6 फरवरी पंद्रह सौ बासठ, कौन सा? और स्थान या वेन्यू, ठीक है, स्थान कौन सा? स्थान, स्थान सांबर, कहाँ पर प्यारे दोस्तों? सांबर, और सांबर कहाँ पर है? जयपुर में, ठीक है, सांबर जयपुर में। कहाँ पर पड़ता? सांबर जयपुर में। किस किस के बीच की बात करते हैं, यहाँ पर बातें करने जा रहे हैं किस किस के बीच की, यहाँ पर देखिएगा, एक तरफ कौन, एक तरफ तो आपका अकबर, कौन था भाई ये? एक तरफ अकबर, ठीक है, अकबर, और दूसरी तरफ कौन है भाई? गुलाबी गुलाबी सी, ठीक है, आपकी हरकाबाई, ये हरकाबाई, और ठीक है का दोनों का क्या कर दिया जाता? विवाह कर दिया जाता। क्या कर दिया जाता? ये गठबंधन, गठबंधन कर दिया गया। कब किया गया प्यारे दोस्तों? ये 6 फरवरी को। कहाँ किया गया? सांबर जयपुर में, ठीक है। ये कौन है? अकबर। ये कौन है इधर? अकबर, अकबर, ठीक है। और ये भारमल की पुत्री कौन? भारमल की पुत्री कौन? भारमल की पुत्री है। और भारमल की पुत्री का नाम क्या था भाई? वैसे तो इसका नाम हरकाबाई था, क्या रखा गया? हरकाबाई। क्या? हरकाबाई। क्या नाम था इसका? हरकाबाई, ठीक है। बाद में कहा जाता है इसको अकबर में क्या दिया? मरियम। क्या? मरियम। ये कौन कहता था इसको? अकबर ने दिया, अकबर। इसके बाद बा, बात करें उज्जमानी, इसकी बात करें उज्जमानी, और उज्जमानी इसको कहते थे शेख सलीम चिश्ती। कौन कहते थे? शेख सलीम सलीम चिश्ती। कौन कहते थे इसको? शेख सलीम चिश्ती के द्वारा इसको क्या कहा गया? इसकी उज्जमानी कहा गया। और इसका बेटा, इसका बेटा कौन होगा? सलीम या जहांगीर। और इसको क्या कहता था? मरियम, मरियम उज्जमानी, उज्जमानी। ये कौन कहता था? इसका बेटा सलीम या जहांगीर। क्या कहता था वही? सलीम या जहांगीर। इसको क्या नाम दिया गया? ये सारे नाम किसके मिलते हैं? इस हरकाबाई के नाम मिलते हैं। और कहा जाता है प्यारे दोस्तों, इस में कहा जाता है फतेहपुर सीकरी में, इसके लिए, किसके लिए? फतेहपुर सीकरी में कहा जाता है अकबर ने इसके लिए मरियम महल बनवाया। कहां पर? इसके लिए कहां पर प्यारे दोस्तों? फतेहपुर सीकरी में मरियम महल। कौन सा महल? मरियम महल। कौन सा महल बनवाया? फतेहपुर सीकरी में मरियम, मरियम, मरियम महल। मरियम महल कहां पर बनवाया? फतेहपुर सीकरी में। कहां पर? फतेहपुर सीकरी में। कहां पर बनवाया? फतेहपुर सीकरी में बनवाया। किसने? अकबर ने। किसने बनवाया? अकबर ने। कहां पर बनाया? फतेहपुर सीकरी में मरियम, मरियम महल का निर्माण करवाया। किसकी याद में? इस हरकाबाई की याद में। या फिर बात करें इसको अकबर ने क्या नाम दिया गया? अकबर के द्वारा मरियम नाम दिया गया। उज्जमानी शेख सलीम चिश्ती इसके गुरु हुआ करते थे। किसके? अकबर के गुरु थे शेख सलीम चिश्ती। उसी के नाम पर इसका नाम क्या रहा दिया गया? उज्जमानी दिया गया। और कहा जाता है कि जहांगीर इसका बेटा था। किसका? इसका पुत्र। ये क्या था? इसका पुत्र था। और ये इसका पुत्र क्या था? ये इसका, ये क्या था? इसका गुरु था। ये पीछे तो ये क्या है? ये इसका गुरु था और ये अकबर इसका पति था। भाई सीधी सी बात है। तो कहा जाता है कि ये प्रथम वैवाहिक संबंध स्थापित हो जाते हैं। किसके साथ हो जाते हैं? किसके साथ हो जाते हैं भाई? ठीक है। और इनसे कौन का पुत्र, इनसे जो पुत्र जन्म होता है, इन दोनों से का जन्म होता है, इसके पुत्र किसके? इन दोनों से पुत्र का जन्म होता है। उसका नाम क्या था? सलीम। क्या? सलीम या जहांगीर। क्या कहें? सलीम। क्या नाम था? सलीम या जहांगीर। इसका जन्म होता है भाई। बाद में ये आगे चलकर यही शासक बनता है। किसका? मुगल सल्तनत का शासक कौन बनता है? यही शासक बनेगा। ठीक है, ये विशेष रूप से ध्यान रखना है। तो ये था आपका भारमल। समझ में आया पर दोस्तों? तो भारमल के शासन काल में क्या क्या होता है? सबसे पहले आपने क्या देखा यहाँ पर देखिए भारमल, भारमल की बातें करें तो भारमल, भारमल को उपनाम किस किस नाम से जाना जाता है? बिहारी मल की। और बिहारी मल किसने कहा इसको? इसको बिहारी मल कहने वाला था कर्नल जेम्स टोड। इसको बाद में फिर क्या कहा जाता है भाई? इसको उपाधि दी जाती है राजा की। किसकी? राजा भारमल कहा गया। क्या कहते हैं? राजा भारमल कहा गया बाद में। और राजा की उपाधि किसके द्वारा? अकबर की दी जाती है, अकबर के द्वारा दिया जाता है। अमीर उल उमरा, अमीर उल उमरा की उपाधि किसके द्वारा दी गई? इसको अकबर के द्वारा, पांच हजार का मनसब अकबर के द्वारा। ये प्रथम शासक माना जाता है जो मुगलों की अधीनता स्वीकार करने वाला। और कहा जाता है इसकी प्रथम मुलाकात, इसकी प्रथम मुलाकात कहाँ पर होती है? दिल्ली में होती है। किससे? मजनू खां के सहयोग से दिल्ली में ये अकबर से मुलाकात करता है। पंद्रह सौ छप्पन में अकबर से मुलाकात करता है। दूसरी मुलाकात चगताई खां के सहयोग से कहाँ पर करता है? चगताई खां के सहयोग से कहाँ पर? सांगानेर जयपुर में करता है। और सांगानेर जयपुर में करने के पश्चात बीस जनवरी को क्या कर लेता है? ये मुगलों की अधीनता स्वीकार कर लेता है। क्या कर लेता है प्यारे दोस्तों? मुगलों की अधीनता स्वीकार कर लेता है बीस जनवरी को। कब कर लेता है? बीस जनवरी पंद्रह सौ बासठ को मुगलों की अधीनता स्वीकार कर लेता है। ये प्रथम रियासत थी। क्या ये प्रथम रियासत थी? और प्रथम राजा आमेर, आमेर प्रथम रियासत, आमेर प्रथम रियासत थी। वह भारमल, भारमल प्रथम राजा, प्रथम राजा था जिसने मुगलों की अधीनता स्वीकार की। किसने? जिसने मुगल, मुगल अधीनता, अधीनता स्वीकार की, स्वीकार की गई। ठीक है, ये प्रथम रियासत मानी जाती है। कौन सी? यानी कि आमेर रियासत प्रथम रियासत मानी जाती है। और उसका शासक कौन था? भारमल, जो मुगलों की अधीनता स्वीकार करता है। ये विशेष ध्यान रखना है। और क्या देखा आपने? मुगल और कहा जाता है ये प्रथम वैवाहिक संबंध था या प्रथम विवाह था मुगलों के साथ। प्रथम विवाह, प्रथम है ना आपने, प्रथम राजपूत और मुगल वैवाहिक संबंध था। कौन सा? ये अकबर और हरकाबाई का जो प्रथम विवाह माना जाता है, ये याद रखना प्यारे दोस्तों। कब हुआ है? छह फरवरी सोलह सौ बासठ, पंद्रह सौ बासठ को। कहाँ पर होता है? सांबर जयपुर में विवाह संपन्न होता है अकबर और किसका? हरकाबाई का। जिसे अकबर किसके नाम से जानता है? अकबर मरियम नाम देता है। इसका गुरु था अकबर का शेख सलीम, और शेख सलीम चिश्ती के द्वारा इसे मरियम उज्जमानी नाम दिया गया। और इसका बेटा जो जहांगीर था उसे मरियम उज्जमानी बेगम कहकर पुकारता था प्यारे दोस्तों। और कहा जाता है इसके गर्भ से कौन सा बेटा पैदा होता है? सलीम या जहांगीर पैदा होता है, जो कालांतर में जाकर आगे चलकर किसका, ये मुगल सल्तनत का शासक बनता है। समझ में आ जाएगा? तो ये चीजें विशेष रूप से आपको ध्यान रखनी है इसके बारे में भी, ठीक है। चलेगा, नेक्स्ट बात करते हैं, इसके बाद कौन शासक बनता है। चलेगा नेक्स्ट, चलिए अब इसके बाद कहा जाता है कि मृत्यु हो जाती है पंद्रह सौ तिहत्तर में। किसकी मृत्यु हो जाती है? भारमल की मृत्यु पंद्रह सौ तिहत्तर में हो जाती है। भारमल की मृत्यु जाने के बाद इसका बेटा भगवंत दास शासक बनता है। कौन बनता है? भगवंत दास। कौन बनता है भाई? भगवंत दास शासक बनता है। कौन? इसका बेटा भगवंत दास शासक बनता है। कौन बनता है?
भगवंत, भगवंत दास। कौन बनता है? भगवंत दास। और भगवंत दास कब बनता है भाई? पंद्रह सौ तिहत्तर में। कब बनता है? पंद्रह सौ तिहत्तर में शासक बन जाता है। और भगवंत दास शासक बनता है, कहाँ तक शासक रहता है ये? पंद्रह सौ नेवासी तक। कहाँ तक रहता है भाई? पंद्रह सौ नेवासी तक शासक रहता है। कहाँ तक रहता है? पंद्रह सौ नेवासी तक शासक रहता है। और पंद्रह सौ नेवासी तक कौन रहता है भाई? भगवंत दास रहता है। इसे भगवान दास भी कहा जाता है। कुछ अलग अलग मानते हैं भाई, दोनों को अलग अलग मानते हैं, लेकिन कुछ कहते हैं इसका ही नाम भगवान दास भी मिलता है, ये भी आपको ध्यान रखना। चलिएगा बात करते हैं इसके शासनकाल में क्या करते हैं। इसकी सबसे पहले तो इसका जो शासनकाल माना जाता है ये नेवासी तक माना जाता है। इसको राजा की उपाधि दी जाती है और अमीर उल उमरा की उपाधि, ये सेम सेम प्रोसेस वही, क्या वही राजा की उपाधि दी जाती है इसको, इसकी उपाधि दी जाती है, यानी कि जो उधर किया गया था सेम प्रोसेस इधर भी की गई। तो इसके सबसे पहले राजा की उपाधि, इसकी उपाधि की बात करें, किसकी बात करें? उपाधि। और उपाधि की बात करें तो अकबर के द्वारा इसे राजा की उपाधि दी, उपाधि दी गई राजा की उपाधि। और बात करें अमीर उल उमरा, किसकी? अमीर उल उमरा, किसकी? अमीर उल उमरा की उपाधि भी दी गई इसको। और इसको भी पांच हजार का मनसब दिया गया। कितने हजार का? पांच हजार का मनसब, मनसब दिया गया, ठीक है। इसके द्वारा ये सारी चीजें किसके द्वारा दी जाती है भाई? अकबर के द्वारा। किसके द्वारा? अकबर के द्वारा, अकबर के द्वारा, ठीक है। ये सेम प्रोसेस यहाँ भी दोहराएगी भगवान दास या भगवंत दास के लिए। और कहा जाता है कि इसके लिए कहा जाता है क्या कंडीशन होती है भाई? चलिए सबसे पहले बात करें ये पंद्रह सौ बहत्तर में क्या बात करें पहले दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहले तो पंद्रह सौ, पंद्रह सौ उनहत्तर में, कब? पंद्रह सौ उनहत्तर में की बात करें, पंद्रह सौ उनहत्तर में ये कहाँ पर जाता है, कौन से अभियान? पंद्रह सौ उनहत्तर में कौन से अभियान पर गया था भाई? रणथंभौर अभियान पर। कौन से अभियान पर गया था? रणथंभौर अभियान पर। किस कौन से अभियान पर? रणथंभौर अभियान पर गया था। कौन से अभियान पर गया? रणथंभौर अभियान पर गया। और कहा जाता है वहां के सुरजनहाड़ा, इसको सुरजनहाड़ा, सुरजनहाड़ा वहां का कहाँ का? रणथंभौर का शासक कौन था भाई? सुरजनहाड़ा। सुरजनहाड़ा ने क्या कर ली थी? अधीनता स्वीकार कर ली थी, अधीनता स्वीकार कर ली थी किसकी? अकबर की। स्वीकार की, ठीक है। रणथंभौर अभियान पर गया था, कौन गया था? पंद्रह सौ उनसठ में, पंद्रह सौ सॉरी उनहत्तर में, पंद्रह सौ उनहत्तर में किस पर गया था ये? रणथंभौर अभियान पर गया था। और रणथंभौर अभियान पर जाते वक्त कहा जाता है कि इसने, इसके द्वारा किसकी अधीनता स्वीकार की गई भी? रणथंभौर की। इसके बाद बात करें सुरजनहारा ने अधीनता स्वीकार कर ली थी और इसके साथ मानसिंह भी था। इसके साथ कौन कौन था यहाँ पर? इसके साथ मानसिंह भी था, एक तो मानसिंह भी था और मानसिंह भी इसी के साथ था। इसके बाद बात करें अकबर भी इसी के साथ था, अकबर भी इसके साथ ही था, अकबर भी इसके साथ ही था। इसके बाद बात करें सरनाल, सरनाल का युद्ध किया जाता है इसी के टाइम पे, कौन सा? पंद्रह सौ बहत्तर में। कब प्यारे दोस्तों? पंद्रह सौ बहत्तर में सरनाल, सरनाल का युद्ध किया जाए, सरनाल का युद्ध इसी के टाइम पे होता है और कहा जाता है यहाँ पर भी इसे सफलता मिलती है। कौन से युद्ध में? सरनाल के युद्ध में भाग लिया था इसने अकबर के साथ। किसके साथ भाई? अकबर के साथ। किसके साथ? अकबर, अकबर के साथ भाग लिया, ठीक है, भाग लिया, ठीक है। ये विशेष रूप से ध्यान रखना है, अकबर के साथ इसने सरनाल के युद्ध में भाग लिया था पंद्रह सौ बहत्तर में। किसने भाई? भगवंत दास ने। अकबर ने कहा जाता है वीरता, इसकी वीरता से प्रसन्न होकर क्या किया था? नगाड़ा और परचम प्रदान किया था। तो क्या प्रदान किया था? इसकी वीरता से अकबर प्रभावित हुआ था। यहाँ पर इसकी वीरता देखी तो कहा जाता है इसको नगाड़ा दिया था भाई। अकबर ने, अकबर ने, अकबर ने इसकी वीरता से प्रभावित होकर, वीरता से प्रभावित होकर, प्रभावित होकर नगाड़ा, नगाड़ा व परचम, परचम, नगाड़ा व परचम भेंट किया था। भेंट किया किसको? भगवान दास को, ठीक है। नगाड़ा व परचम भेंट किया था किसके द्वारा? अकबर के द्वारा। इसकी वीरता को देखते इस सरनाल के युद्ध में इसकी वीरता देखी, भाई ये तो बहुत अच्छा सैनिक है और बहुत अच्छा साहसी व्यक्ति है, तो कहा जाता है इसकी वीरता से प्रभावित हुआ कौन? अकबर। और इसी के द्वारा अकबर में इस युद्ध के बाद इसको नगाड़ा भेंट किया था। ये नगाड़ा, नगाड़ा अकबर भी बचाया करता था भाई, पहले उसके सम्मान का सूचक हुआ करते थे। ये नहीं कि ब्याह के बाहर वो डम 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 बजा रहे वो वाले नहीं, कहा जाता है ये सम्मानित चीजें हुआ करती थी जमाने में। क्या हुआ करती थी? ये सम्मानित चीजें हुआ करती थी। तो नगाड़ा एक सम्मान की दृष्टि से, और नगाड़ा बजाने का किसको शौक था? अकबर भी नगाड़ा बजाया करता था। कारण कहा जाता है अपनी सबसे चहेती चीज क्या थी उसकी? नगाड़ा, ठीक है, अकबर की। तो इससे प्रभावित होकर इसकी वीरता को देखकर क्या देता है? नगाड़ा भेंट करता है। किसको? भगवान दास को। किसको देता है? भगवान दास को। याद रखना प्यारे दोस्तों। अब आगे बात करें।
चलिए चलिए नेक्स्ट बातें करते हैं। तो प्रशासक नियुक्त कहाँ का? लाहौर का प्रशासक नियुक्त किया जाता है पंद्रह सौ नेवासी में। कब का? पंद्रह सौ नेवासी में लाहौर का, कहाँ का? लाहौर का प्रशासक, कौन सा प्रशासक नियुक्त किया? क्या किया? नियुक्त किया, लाहौर का प्रशासक नियुक्त किया। और पंद्रह सौ नेवासी में, पंद्रह सौ नेवासी में कहाँ पर? लाहौर में। कहाँ पर प्यारे दोस्तों? लाहौर। लाहौर कहाँ पर पड़ता है? वर्तमान में पाकिस्तान में पड़ता है। लाहौर में इसकी क्या हो जाती है? मृत्यु हो जाती है। क्या हो जाती है प्यारे दोस्तों? लाहौर में इसकी मृत्यु हो जाती है, याद रखिएगा। और कहा जाता है पंद्रह सौ पिचासी में इसने किसके, याद रखना, ये इसकी मृत्यु हो जाती है। और इसने क्या किया था? पंद्रह सौ पिचासी में अपनी पुत्री का विवाह, मानबाई का विवाह किसके साथ? सलीम जहांगीर के साथ कर दिया था, ये ध्यान रखना। कब प्यारे दोस्तों? पंद्रह सौ पिचासी में, ये विशेष रूप से ध्यान रखना। पंद्रह सौ पिचासी में भगवंत दास ने, भगवंत दास ने, किसने? भगवंत दास ने अपनी पुत्री, अपनी पुत्री मानबाई, कौन? मानवती या मानबाई का विवाह किससे कर दिया? सलीम, किससे? जहांगीर से। जहांगीर वेड्स, वेड्स मानबाई, मानबाई, इसका विवाह इससे कर दिया जाता है। मानवती या मानबाई का विवाह किससे कर दिया जाता है भाई? मानबाई का विवाह इसके साथ कर दिया जाता है। और कहा जाता है इसे शाह बेगम की उपाधि दी जाती है। इसे किसकी उपाधि दी जाती है? शाह ए बेगम। किसकी उपाधि दी जाती है? शाह ए बेगम की उपाधि दी जाती है। किसके द्वारा? सलीम या जहांगीर के द्वारा। इसे क्या कहा जाता है? सुल्तान उन निशा। क्या कहा गया इसे? सुल्ताना निशा कहा गया। सुल्तान उन निशा भी कहा गया इसे। क्या कहा गया? सुल्ताना, सुल्ताना निशा, सुल्तान उन निशा, सुल्तान उन निशा, ठीक है, ये भी कहा गया सुल्ताना निशा। इसको कहा गया अभी, इसी को मानबाई को कहा गया सुल्तान, ये शाह बेगम की उपाधि दी गई जहांगीर के द्वारा, इसे याद रखना। और इसी के कहा जाता है प्यारे दोस्तों, क्या होता है ये लाहौर का प्रशासक नियुक्त कर दिया जाता है पंद्रह सौ निवासी में, और पंद्रह सौ निवासी में इसकी क्या हो जाती है? मृत्यु हो जाती है। कहाँ पर? लाहौर में। कहाँ होती है भाई? लाहौर में इसकी मृत्यु हो जाती है। और लाहौर में मृत्यु होने के बाद इसका बेटा कौन? मानसिंह। कौन भाई? मानसिंह शासक बनेगा प्यारे दोस्तों पंद्रह सौ निवासी में। पंद्रह सौ निवासी में मानसिंह इस समय कहाँ पर था? इस समय मानसिंह जो था बिहार अभियान पे था। कहाँ पे था भाई? बिहार अभियान पे था। और बिहार के पटना में, कहाँ पर प्यारे दोस्तों? बिहार के पटना में मानसिंह का राज्याभिषेक पंद्रह सौ निवासी में कर दिया जाता है। फिर विधिवत राज्याभिषेक पंद्रह सौ नब्बे में कहाँ आता है?
आमेर आता है और आमेर में किया जाता है। ठीक है प्यारे दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही काफी। क्या क्या पढ़ा आपने? एक तो भगवंत दास पढ़ा और एक मूल रूप से देखा जाए तो भारमल पढ़ा। आज के लिए इतना ही काफी। बहुत बहुत धन्यवाद प्यारे दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट जोश और जुनून के साथ। धन्यवाद प्यारे दोस्तों।